रे की एट्यून्मेंट लेने के मिनमम तीन दिन से पहले से ही हर रोज सुबर साथ आठ तुलसी के पत्ते अच्छे से पानी में धोकर जबाकर खाना चाहिए और फिर पानी पीना चाहिए और साथ ही साथ अगर आपको ये भी बता लेना चाहोंगी कि अगर आपको तुलसी का पत्त ना मिले तो आप तुलसी अर्क या तुलसी ड्रॉप्स जो मिलते हैं मार्केट में अवेलेबल है लिक्विड फॉर्म में उसको भी यूज कर सकते हैं पर बेटर है आप तुलसी के पत्ते ही यूज़ करें वो ज्यादा प्योर होंगे नेक्स्ट जिस दिन आप रेकी अट्यूमेंट का दिन आपका फिक्स किया गया होगा आपके रेकी गुरु के द्वारा उस दिन भी सुबह आपको वैसे ही तुल्सी के पत्ते खाने हैं और उसके पहले वाले दिन मतलब ज पिछले वाले दिन और अगले दिन तीन दिन आपको नॉन्विज एवॉइड करना है इवन प्याज लसन भी आपको नहीं खाना है कोल्ड रिंग्स चॉकलेट्स वगेरा स्वीट्स चाय कॉफी इन सब से भी परेज करना है अगर आप स्मोकिंग या ड्रिंकिंग करते हैं उन से भी आपको परेज करना है अट लीस्ट यह त्री डेज वैसे तो यह पूरे जिंदगी अगर अवाइड करें तो बहुत अच्छा होता है पर फिर भी इफ इस नॉट पॉसिबल इन तीन दिनों को आपको थोड़ा मेंटेन करना ही है नेक्स्ट जिस दिन रेकी अटिन लेंगे मैं आउनलाइन की बात बोल रही हूँ कि मैं ओनलाइन के और तुर्मेंट ही देती हूं इसलिए बता रही हूं आप अपने घर में जिस रूम में से यहा टूटमेंट ग्रहन करने वाले हैं उस घर की अचछे से सफाइक जिएगा दर्वाजा खीरकी तो अच्छे स बाहर से कोई आवाज वगएरा ना आए एकांत स्थान होना चाहिए जो आपके एकाग्रता में सहायता करेगा साथी साथ जिस रूम में आप अटिंडमेंट लेने जा रहे हैं उस रूम में आप बैट पे बैट सकते हैं या फ्लोर पे आप एक चदर बिचाईए या मैट्रेस बिचाईए या ग्राउंट पिचा सकते हैं और फिर उसके उपर एक चेयर रखिए जो आपका फाइवर का चेयर हो सकता है वुडन चेयर हो सकता है पर ध्यान रखिएगा मेटल का चेयर बिलकुल ना हो और साथी साथ एक ऐसे कुशन की जरूरत है जिसमें आप दोनों पैरों को अच्छे से रख सकते हैं और बीच में थोड़ा सा जगा भी खाली हो ऐसा एक बड़ा कुशन रखना होगा आपको साथ उस रूम में आप अच्छे से फ्रेग्रंश लगाए यह कोई आप वहा अगर बत्ती जलाईए अगर हो सेज या और भी कोई हर्ब सेथो उस से स्मझिंग कर सकते उस रूम महाग के अगर धूना या गोगल से भी आप धूआ कर सकते उस रूम में उस रूम को पवित्र बनाना है यही में उद्धिश है और रेकी एटिर्मेंट लेने से पहले आप थोड़ा पानी पी लीजिएगा यह भी ध्यान रखना है आपको कि आपके शरीर में कोई भी मेटल चीज ना हो मेटल की चुईज जैसे ब्रोंज, कॉपर, आयरन यह सब नहीं होना चाहिए मंगल सूत्र वगेरा आप रेगुलर वेसिस पर यूज करते हैं तो उसको रख सकते हैं जो मेंडिटरी है उनको रख सकते हैं पर मोस्टली जो मेटल से मेटल को अवाइड करना है बस यह सब चीज और एक कॉपी और पेन आपके साथ रखिएगा नोट्स वगेरा लिखने के लिए और आप खुद थोड़ा शांत मन में रहिए रेकी से पहले से प्रे कीजिए कि आपका अच्छा हो बस इतना ही यूनिवर कर दोते इतना है रेकी साम्स्यार कर आप कर एंट आपके साथ रखिए जोड़ा गलस में इए आमस्टे लिए रखिए और गाइड का अश्यार से लिए फिए जिए हृश्यार ग्रीजार को